जे गलिश जे गलिश देवा मताजा की परबती पिता महादेवा उत्तरप्रदेश की अलिगड में एक मुसलिम परिवार ने अपने घर में हिंदू देवी देवताओं का मंदर स्थापित किया है जिसके बाद से ये मुस्लिम परिवार रोज हिंदू देवी देवताओं की पूजा अर्चना करता है मामला अलिगर के A.D.A. कॉलोनी का है यहां सिर्फ खान अपने पतनी रूबी और बेटे के साथ रहते हैं कुछ दिन पहले उनके बेटे की तवियत अचानक बहुत खराब हो गई उन्होंने उसका बहुत इलाज कराया मगर उसकी हालत बिगरती गई जिसके बाद परिवार के लोगों ने हिंदू देवी देवताओं से बेटे के ठीक होने की मननत मांगी थी बेटा ठीक हो गया तो परिवार की भगवान पर आस्था बढ़ गई परिवार ने भगवान का मंदिर घर में स्थापित किया और पूजा पाट करना शुरू कर दिया मुझे इस बात का पता नहीं था मेरी बेटे की हाला ज्यादा खराब थी किया चल रहा है किसके दिमाग में कुछ नहीं मालूम और मुझे इतनी खुसी है कि भगवान ने मेरी परातना कुबूल किये जो मैंने भगवान से मागा था कि मेरा बच्चे ठीक हो जाए मैंने जिसे मंदिर की स्थाफना आज अपने घर में रखिये महीं बच्चे के पिता आस्फ खान ने बताया कि उनका परिवार पहले से ही भगवान राम की पूजा अर्चना करता था लेकिन इस चमतकार के बाद उन्होंने अपने घर में ही मंदिर स्थापत कर लिया मेरे बेटे की बहुत आलत खराब थी इतनी आला सीरियस थी कि उसकी कोई उम्मीद भी नहीं थी कि वो बच जाएगा तो मेरी पत्नी नों और हमने भी भगवान से पिरादने की अल्ला से दुआ मांगी तो भगवान शीरा हमारे बेटे को अच्छा करने है तो उसके लिए हम घर में मंदिर की स्थापना भी करेंगे और जिस तरीके से हमारा पूजबार चलता आए उसी तरीके से चलता रहेगा तो हमारे पेटे की तविएट से ही हो गई हम परसों डिस्चार्ज कराके लाए आई सीज़ों से उसको तो हमने दोनों ने मंदिर इस्तापित किया और हमें बहुत खुशी है बता दे कि रूबी आसिफ खान भाजपा महिला मोचा महावीर गंज की मंडल मंत्री है जन कल्यान कारी योजना जलाध्यक्ष श्री राम जनभूमे निर्माण न्यास में भी जलाध्यक्ष के पतपर है और रोबिय आसिव खान के पती मुहम्मद आसिव खान ग्लास का काम करते हैं अलिगर्सिय अक्रम खान की रिपोर्ट यूपी ताक